Hello all and welcome back again in his modern history series. Modern history में हम लोग देखने वाले हैं आज मैसूर एम्पायर के बारे में। सबसे पहले हम लोग देखेंगे इस मैसूर एम्पायर की शुरुआत कहाँ से होती है, फिर हम लोग देखेंगे जो मैसूर एम्पायर में राजा लोग आए थे, साथ ही साथ में Haider Ali और Tipu Sultan के भी बारे में। अभी रिसेंट में कुछ कंट्रोवर्सी भी आ गई थी Tipu Sultan से रिलेटेड, तो हम लोग उस कंट्रोवर्सी को भी डिस्कस करेंगे क्योंकि अगेन ये Current Affairs का भी पार्ट हो जाएगी। और लास्टली हम लोग बातें करेंगे एंग्लो Mysore war के बारे में, जो कि बेसिकली चार वॉर हुई थी और इन चारों वारों के बारे में क्या कारण थे, कैसे वॉर हुआ और आखिर में क्या हुआ एंड ऑफ द वॉर में, इन सारी चीज़ों को हम लोग डिस्कस करेंगे अपने इस सेशन में। तो फटाफट शुरू करते हैं। Let us start, let us complete and let us crack. So सबसे पहले अगर बात करते हैं कि आखिर में ये जो मैसूर एम्पायर है इसकी शुरुआत कहाँ से होती है। होता क्या है कि जब मैसूर एम्पायर नहीं था तो उससे पहले ये विजयनगर एम्पायर में था। So this was actually Vijayanagar empire. Vijayanagar empire के बारे में आप लोग जानते होंगे कि ये, ये हरिहर बुक्का के द्वारा बसाया गया था। हरिहर बुक्का के बाद में अल्टीमेटली यहाँ पर जो लास्ट रूलर आते हैं, उस लास्ट रूलर ऑब्वियसली बात है वो काफ़ी वीक होते हैं। तो लास्ट में जो भी रूलर आया वो काफ़ी वीक था और इस वीक रूलर में इस वीक रूलर को बेसिकली हरा करके अगली एक वडियार डायनेस्टी आ जाती है और ये वडियार डायनेस्टी का जो पहला रूलर होता है उसको बोलते हैं Chikka Krishna Rai. This is Chikka Krishna Krishna Rai. ये जो चिक्का कृष्ण राय थे ये बेसिकली विजयनगर एम्पायर के जो भी राजा लोग थे उनको रिप्लेस करके बनाए गए थे। लेकिन ये जो बंदा था वह एक्चुअल में खुद नहीं इतना कॉम्पिटेंट था, ये एक्चुअल में एक पपेट के तरीके से था और इस पपेट को नचाने वाले जो लोग थे वो दो लोग थे। एक बंदे का नाम था नंजराज, दिस इज नंजराज, और दूसरा बंदा था जिसका नाम था देवराज। तो ये दोनों जो नंजराज और देवराज हैं ये चिक्का कृष्ण राय के दरबार में, इसके एम्पायर में काफी इंपॉर्टेंट पोजीशन पे थे और बेसिकली इस पूरे के पूरे एम्पायर को रूल कर रहे थे, अपने हाथों से कठपुतली बना करके चिक्का कृष्ण राय को रूल कर रहे थे। इसी नंजराज के टाइम पीरियड में ही होता क्या है कि ये जो नंजराज रहता है ये बंदा अल्टीमेटली इस चिक्का कृष्ण राय को रिप्लेस करके खुद राजा बन जाता है। रिप्लेस करने के बाद में जो नंजराज, ऑब्वियस की बात है, पावर बहुत ज्यादा इसके पास आ गई है। पावर जब भी किसी के पास बहुत ज्यादा आ जाती है तो उसका फिर अल्टीमेटली एक घमंड टाइप का हो जाता है और वही घमंड उसे नीचे भी गिरा देता है।
अब इसी नंजराज के टाइम पीरियड में ही एक साहब रहते हैं जिनका नाम रहता है Haider Ali. Haider Ali के फादर भी आर्मी में काम कर रहे होते हैं और आफ्टर हिज फादर जो Haider Ali है वो भी इसी सेना में आ जाता है। पहले छोटे पद पर रहता है लेकिन धीरे धीरे ये आगे बढ़ जाता है और अपनी एक सेना भी बना लेता है। इस सेना बनाने के बाद में अल्टीमेटली 1755 के दौरान में 1755 के दौरान में एक जगह है, दिस इज डिंडीगुल। डिंडीगुल में इसने क्या किया था कि अपनी एक अच्छी खासी बड़ी आर्मी बना लिया था। इस आर्मी को बनाने के बाद, अच्छा ये जो आर्मी बनाई गई थी वो फ्रेंच की मदद से बनाई गई थी, ये ध्यान रखिएगा। अब ये जो पूरी आर्मी बनाई गई है, इस आर्मी को, इस आर्मी की मदद से 1761 में Haider Ali ने नंजराज को हटा करके खुद अपने आप को रूलर, अपने आप को इस इलाके का राजा घोषित कर दिया, डिक्लेयर कर दिया था। और इस तरीके से यहां से Haider Ali के जो लाइफ है, Haider Ali as a empire, Haider Ali as a king, ये शुरुआत होता है। सो Haider Ali के बारे में अगर बेसिक डिटेल्स के बारे में अगर देखा जाए तो Haider Ali ने अपने करियर की शुरुआत जो की थी वो मैसूर आर्मी में एक छोटे से सोल्जर के रूप में की थी। ये उतना ज़्यादा पढ़ा लिखा नहीं था, लेकिन ये काफ़ी अच्छा इंटेलेक्ट था, बहुत ही ज़्यादा ये स्किल्ड था और थोड़ा सा, थोड़ा सा क्या इनफैक्ट बहुत ज़्यादा ब्रेव था। तो इस कारण से क्या थी, आगे बढ़ने की काफ़ी अच्छी क्षमता भी थी, पोटेंशियल भी था। अपने इस पावर, अपने इस स्किल के कारण से ये आर्मी में बहुत ही ज़्यादा तेजी से ऊपर आने लग गया था। इसके अलावा he was made the Dalwai. Dalwai मतलब होता है कमांडर इन चीफ। यही जो दलवई है वो एक्चुअल में देवराज बंदा भी दलवई था। तो ये दलवई था, बाद में chief minister of Mysore state बना अंडर कृष्णराज वडियार टू, जो कि रूलर ऑफ मैसूर थे। Though his administrative power and military skill, he became the de facto ruler of Mysore. और यहां से जो रियल किंग थी उसकी पावर भी धीरे धीरे घटते गए और अल्टीमेटली इसने हटा करके खुद जो है वो राजा बन गया था। दो तीन बातें और इनके बारे में ध्यान रखिएगा। जैसे एक, इन्होंने क्या है कि जो पॉलीगार थे, पॉलीगार कुछ नहीं, एक तरीके से सामंत होते थे जिनके पास में अपनी खुद की भी आर्मी हुआ करती थी। इन्होंने, इसने जो Haider Ali है इस पॉलीगार को कंट्रोल कर लिया था, इन्होंने पॉलीगार को भी कंट्रोल करके रखा हुआ था। इसके अलावा जो Haider Ali था वो मालाबार के एरिया को चाहता था कि अपने अंडर में कंट्रोल करना, ऑब्वियस ही बात है क्योंकि इंडियन ओशियन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंस अपनी रखता है, इस कारण से मालाबार को ये कंट्रोल में करना चाहता था। इसके अलावा जो Haider Ali है इसने सेंट्रलाइज सिस्टम रखा, जिस तरीके से जो मुगल की तरीका होता है या फिर कह लीजिए मुगल एडमिनिस्ट्रेशन या मुगल की जो रिवेन्यू सिस्टम थी, सेम वैसे ही सेंट्रलाइज सिस्टम Haider Ali भी किया हुआ था और यही उसका मतलब कह सकते हैं कि ओपिनियन भी यही था कि ऐसा ही रखना चाहिए। इसके अलावा Haider Ali ये रिलीजियस टॉलरेंट पर्सन भी था। इसने कई सारे हिंदू राजाओं और कई सारे हिंदू दीवान, कई सारे ऑफिशियल्स को हिंदू बना करके रखा हुआ था।
तो ये तो हुआ बेसिक डिटेल्स Haider Ali के बारे में। अब Haider Ali के दौरान में ही हुआ क्या था कि जो बाकी के रूलर्स थे, जैसे कि बाकी के रूलर का मतलब हो गया हमारे पास देखिए तीन चार लोग रहेंगे वो सामने आएंगे। एक है कर्नाटक का नवाब, कर्नाटक का नवाब ये आएगा सामने, जिसको कि ब्रिटिश की, ब्रिटिश की सपोर्ट, ब्रिटिश का सपोर्ट प्राप्त है। इसको हम लोगों ने ऑलरेडी देख रखा है कर्नाटिक वॉर के दौरान में फ्रेंच के साथ में। तो ये चीज आप लोग जानते होंगे कि आखिर में क्या चीज है। सेकंड मराठा, मराठा भी कई बार क्या था कि अपनी वीक पोजीशन में एक्चुअल में आ चुके थे और ये भी एक तरीके से कह लीजिए कि ब्रिटिश के पपेट बन चुके थे। ब्रिटिश ने कई सारी इनसे ट्रीटीज साइन कर ली थी, जिसके कारण से मराठा की पावर बहुत ज्यादा गिर गई थी। इसके अलावा थे निजाम लोग। निजाम भी ब्रिटिश के कहीं ना कहीं कंट्रोल में आ चुके थे और इस कारण से इन्हें भी ब्रिटिश की बात माननी पड़ती थी। और दूसरे साइड में बंदे थे जिसको है जो है मैसूर। अब हुआ क्या कि हम लोगों ने ये चीज जानते हैं कि 1959-56 के दौरान में, 1956 के दौरान में एक्चुअल में जो कर्नाटक था, इस कर्नाटक को कंट्रोल कर लिया गया था ब्रिटिश के द्वारा। अब ध्यान से जरा समझिएगा, एक तरफ है मराठा, उसके जस्ट नीचे है कर्नाटक और उसके जस्ट बगल में है निजाम। इन तीनों ही इलाके को, इन तीनों ही, दिस इज 17 एक्चुअली, इस इन तीनों ही इलाकों को बेसिकली कंट्रोल कर लिया गया था 1770-71 के दौरान में। इसके बाद से हुआ ये कि जो ब्रिटिशर्स थे वो बहुत ज्यादा एग्रेसिव हो गए कि हमें पूरे के पूरे साउथ इंडिया पे कैप्चर करना है। तो एकमात्र राज्य बच गया, एकमात्र स्टेट, एकमात्र एम्पायर बचा हुआ है और वो है मैसूर एम्पायर। इस कारण से जो ब्रिटिशर्स थे उन्होंने साउथ इंडिया यानी कि आपके जो मैसूर है उस पर भी अटैक किया। अटैक किया तो सीधी सी बात है जो Haider Ali था वो रिवोल्ट करेगा ही करेगा। तो इसने क्या किया, जो मराठा, निजाम ये लोग हैं इनको आपस में मिला लिया, इनको जो है अलायंस बना लिया कि चलो भाई तुम हमारे साथ आ जाओ। लेकिन शुरुआती दिनों में क्या था कि जो निजाम और मराठा थे ये लोग ब्रिटिश का साथ दे रहे थे, बाद में जाकर के ये लोग इस, अ, Haider Ali का सपोर्ट कर दिए थे। अब Haider Ali को जब सपोर्ट किए तो सीधी सी बात है जब अलायंस एक साथ मिल करके ब्रिटिश के अगेंस्ट में काम करेगा तो ऑब्वियस सी बात है ब्रिटिशर हार ही जाएंगे। इस युद्ध के बाद में, इस वॉर के बाद में भी यही हुआ कि जो आर्मी ऑफ ब्रिटिश अंपायर थी वो बहुत बुरी तरीके से और बहुत ही ह्यूमिलिएटिंग तरीके से हार गई थी। और हारने के बाद अल्टीमेटली, हारने के बाद अल्टीमेटली इनसे एक, अ, ट्रीटी साइन कर ली गई थी और वो थी ट्रीटी ऑफ मद्रास। तो एक बार फटाफट देख लेते हैं हम लोग फर्स्ट एंग्लो Mysore war के बारे में, क्योंकि ये काफी इंपॉर्टेंट भी है हमारे लिए। तो Haider Ali ने अपनी एक स्ट्रॉन्ग आर्मी बना ली थी और जो साउथ का इलाका है जैसे मालाबार, सुंडा, कनारा, बिदूर, इसको अपने कंट्रोल में कर लिया था। इसने क्या किया था, फ्रेंच के सपोर्ट से ट्रेनिंग वगैरह भी करवा दी थी। तो जो इसकी आर्मी थी वो बहुत ही ज्यादा मॉडर्न टेक्निक से लड़ा करती थी और इसकी वजह से ब्रिटिश जो होते हैं वो बहुत ही चिंता में पड़े रहते थे, क्योंकि दो रीजन, एक अगेंस्ट द ब्रिटिश पावर यानी कि फ्रेंच पावर के साथ में, इसलिए पहले ही उनके आंखों में खटक रहे थे, और दूसरा जो ब्रिटिश थे वो पूरे साउथ इंडिया को कंट्रोल करना चाहते थे। तो इन दोनों कारणों से ये ब्रिटिश की आंखों में खटक रहे थे। अब कोर्स ऑफ द वॉर क्या होती है कि जो ब्रिटिश है ये मराठा और निजाम के साथ में मिल करके मैसूर पर अटैक कर देते हैं। Haider Ali किसी तरीके से मराठा और निजाम को अपने साइड में कर लेता है और इसके बाद से मराठाओं, मराठाओं ने इस ब्रिटिशर को बहुत बुरी तरीके से हराया था। ये वॉर काफी लंबा चला, वन एंड हाफ ईयर चला विदाउट एनी कंक्लूजन, और हैदर ने अपनी स्ट्रैटेजी वगैरह चेंज करके अल्टीमेटली जो होता है मद्रास की संधि, मद्रास का जो ट्रीटी है वो साइन कर लिया था। तो following complete chaos and panic at Madras, English was forced to complete a very humiliating treaty with Hyder on 4 1769, और ये थी ट्रीटी ऑफ, ट्रीटी ऑफ मद्रास के नाम से। इस ट्रीटी ऑफ मद्रास में स्टैंड स्टिल ट्रीटी फॉलो की गई थी, यानी जिसकी जितनी टेरिटरी है वो सब वापस कर दी गई थी, और फिर अल्टीमेटली ये प्लेज लिया गया कि हम लोग एक दूसरे के साथ में पीसफुल तरीके से रहेंगे, और साथ ही साथ में अगर फ्यूचर में मद्रास इन द सेंस की, अ, जो ब्रि-, अ, दिस मैसूर एम्पायर है, अगर इस मैसूर एम्पायर पर कभी इंग्लिश का यानी कभी किसी फॉरेन पावर का अगर अटैक होता है तो जो ब्रिटिशर है ये मैसूर की हेल्प करेंगे, ऐसा बोला गया था फर्स्ट एंग्लो Mysore war के ट्रीटी ऑफ मद्रास के कंक्लूसिव रिमार्क पर। इसी चीज के बाद अल्टीमेटली हुआ कि जो मैसूर, जो हमारी मराठा पावर थी, ये मराठा पावर आपस में बहुत ज्यादा लड़ रही थी और आपस में लड़ने के कारण अल्टीमेटली ये लोग मैसूर को भी अटैक कर दिए थे 1771 में। 1771 में इन्होंने मैसूर पर भी अटैक कर दिया। अब जब अटैक किया तो मैसूर के लिए मराठा एक तरीके से फॉरेन पावर ही हो गए। तो कायदे से मद्रास ट्रीटी के अकॉर्डिंगली जो ब्रिटिश थे उनको हेल्प करने के लिए अपनी सेना को भेजना चाहिए था, लेकिन इन्होंने ब्रिटिशर ने रिफ्यूज कर दिया ट्रीटी ऑफ मद्रास की जो भी टर्म्स है उसको, और कहा कि हम लोग कोई भी आर्मी, कोई भी फोर्स, कोई भी हेल्प नहीं भेजेंगे। तो हुआ क्या, मराठाओं के कारण से, मराठाओं के अटैक पर तो Haider Ali हार गया, लेकिन इस हारने के कारण से ऑब्वियस सी बात है कई सारे एरिया ये लोग चले गए और एक अच्छा खासा कंपनसेशन भी लेकर के चले गए थे। हुआ क्या, Haider Ali अब दिमाग इसका हो गया आउट, और दिमाग आउट होने के बाद इसने क्या किया, ब्रिटिश को अटैक करने की सोचा कि यार देखो ऐसा है कि ये लोग जो होता है वो हेल्प वेल्प कर नहीं रहे हैं और ये लोग केवल और केवल झूठ फरेब ही बात करते हैं। अब इसी दौरान में हुआ क्या कि ये इंग्लिश, ये जो ब्रिटिशर थे, इन्होंने माही पर अटैक कर दिया। अब फ्रेंच आंखों में खटक रहे थे और वही फ्रेंच हेल्प कर रहे थे मैसूर की भी, तो एक तरीके से इन्होंने क्या किया, अटैक कर दिया ब्रिटिश ने फिर से। और यहां पर इन्होंने कारण बनाया फ्रेंच कॉलोनी का। इन्होंने माहे पर अटैक किया, लेकिन ये जो माहे थी वो एक्चुअली ब्रिटिश मतलब कि इस Haider Ali के डोमिनियन में, Haider Ali के टेरिटरी में आती थी।
तो जैसे ही इंग्लिश ने माहे पर अटैक किया तो Haider Ali ने इसे अपने टेरिटरी पर अटैक माना, और जैसे ही अपने टेरिटरी पर अटैक माना, ऑब्वियस सी बात है यहां पर सेकंड एंग्लो Mysore war ये स्टार्ट हो जानी थी। तो Haider Ali forged an alliance, Haider Ali ने क्या किया कि निजाम और मराठा के साथ में वापस से अलायंस बनाया और ब्रिटिश फोर्सेस को फिर से हराया आरकॉट में। लेकिन हुआ क्या, इस वॉर में जो Haider Ali है उसकी डेथ हो जाती है। ये वॉर बहुत लंबे समय तक चलता है, लंबा मतलब कि करीब करीब तीन साल तक ये चलता है। और जैसे ही Haider Ali की डेथ होती है, क्योंकि उसे दो तीन वॉर के बाद में ये काफी ज्यादा चोट वगैरह भी लग जाती है और एंड में इसकी डेथ हो जाती है। और जो बचा हुआ वॉर होता है उसको Tipu Sultan फिर अल्टीमेटली कंटिन्यू करता है। Tipu Sultan भी एक तरीके से बड़े वॉरियर के रूप में निकल करके आता है। सर आयर कूट ये एक ब्रिटिश जनरल होता है और इसने Haider Ali को कई बार शुरू में हराया रहता है, लेकिन अल्टीमेटली जब Tipu Sultan आ जाता है तो वॉर जो है वो एंडलेसली कंक्लूड कर दिया जाता है और यहां पर दोनों पक्ष, दोनों पार्टी आपस में ट्रीटी ऑफ मैंगलोर साइन कर लेते हैं। ट्रीटी ऑफ मैंगलोर जो साइन किया गया था वो 11 मार्च 1784 में किया गया था, जहां पर दोनों पार्टी ने अगेन क्या कहा, दोनों पार्टी ने कहा स्टैंड स्टिल, यानी कि दोनों अपने अपने जो भी एरियाज हैं उस पर चले जाएंगे और जो भी एरिया कैप्चर किया गया है वो वापस कर दिया जाएगा। इसके साथ ही साथ में यहां पर एक और पॉइंट था, एक और ट्रीटी, एक और ये कह सकते हैं कि एग्रीमेंट हुआ था, जहां पर यह कहा गया कि जो प्रिजनर है एक दूसरे इलाके के उनको वापस कर दिया जाएगा। तो इस वापस करने के दौरान में यह सारा सिस्टम हो गया। लेकिन इस वॉर के बाद अल्टीमेटली हुआ क्या कि ऐसा माना जा रहा था कि टीपू अभी नया नया बंदा है, बहुत ज्यादा जानता नहीं होगा, तो इस कारण से टीपू के खिलाफ पॉलिटिक्स भी बहुत ज्यादा होने लग गई थी। लेकिन टीपू भी ऐसा वैसा बंदा नहीं था, ये भी एक बहुत बड़ा वॉरियर था, बहुत बड़ा एक तरीके से कह सकते हैं कि प्लानिंग करके आगे चलने वाला बंदा था। उम्र छोटी थी लेकिन एक्सपीरियंस बहुत लंबा था। फटाफट जरा Tipu Sultan के बारे में भी हम लोग देख लेते हैं कि आखिर में टीपू क्या है, क्या किया इसने ऐसा जिसके कारण से आज की डेट में Tipu Sultan को क्रिटिसाइज किया जा रहा है। तो फटाफट हम लोग पढ़ लेते हैं Tipu Sultan के बारे में कि आखिर में टीपू ने क्या कुछ किया हुआ है, कैसे क्या किया है। देखिए Tipu Sultan जो है, Tipu Sultan के जो पिताजी थे वो Haider Ali थे। Haider Ali का लड़का जो है वो Tipu Sultan था। Tipu Sultan ने ऐसे कई सारी नई नई चीजें भी की हैं। पहले इसे जरा कुछ बेसिक्स पढ़ लेते हैं। तो टीपू मैसूर राज्य का रूलर था और ये Haider Ali का बड़ा बेटा था। In the wider national narrative, Tipu has so far been seen as man of imagination and courage and brilliant military strategist who in short run of 17 year mounted serious challenge to company faced in India.
तो जितने भी बाकी बड़े-बड़े तीस मार खान लोग जो कंपनी को चैलेंज नहीं कर पा रहे थे, वो टीपू अकेले ही चैलेंज दे रहा था। उसके पीछे कारण थे इसकी मॉडर्न टेक्निक, फ्रेंच हेल्प और जो फॉरेन प्लेयर, फॉरेन अफेयर की इसकी जो स्ट्रैटेजीज होती थी उसके कारण से। इसने जो फर्स्ट एंग्लो Mysore war है वो 17 उम्र की एज में लड़ा था एंड सबसीक्वेंटली मराठाओं के साथ और सेकंड एंग्लो Mysore war में भी अच्छा खासा इसने लड़ाई की थी 1780 से 1784 के बीच में। He fought company forces 4 times during 1767 to 1799। इस दौरान में 4 बार युद्ध लड़ा था और चारों ये एंग्लो Mysore war है। और इस वॉर के एंड में हुआ क्या कि इसकी डेथ हो जाती है, वो किलिंग हो जाती है, मर जाता है और अल्टीमेटली जो श्रीरंगपत्तनम इसकी कैपिटल है वो फिर अल्टीमेटली चली जाती है ब्रिटिश पावर के हाथ में। और यहां से फिर फोर्थ एंग्लो Mysore war इस टीपू की पूरी कहानी को खत्म कर देता है। और लास्ट में फिर जैसे ही डेथ होती है तो जो ब्रिटिशर होते हैं वो वापस से जो वडियार डायनेस्टी के कृष्ण देव राय हैं या कृष्ण देव राज हैं, इन्हीं के आगे वंशजों को बिठा दिया जाता है as part of the king. समझ में आया क्या चीज़ है? अब देखिए आगे अगर बात करें, टीपू ने कुछ अच्छे अच्छे भी काम किए थे। इसमें पहले देख लेते हैं कि क्या कुछ चीज़ें हैं और फिर अल्टीमेटली हम लोग कुछ और भी एक्स्ट्रा ऐड करके देख लेंगे। टीपू ने अपनी आर्मी को वापस रीऑर्गेनाइज किया था यूरोपियन लाइन के हिसाब से, नई टेक्नोलॉजी इसने दी गई थी और इस तरीके से हम लोग ये कह सकते हैं कि इसने पहला जो वॉर रॉकेट हो सकता है वो भी इसी ने इंक्लूड किया था इस पूरे के पूरे दौरान में। जैसे कई बार पूछा जाता है कि बारूद को यूज किसने किया था, तो जो बारूद है, गन पाउडर है, उसको यूज किया था Tipu Sultan ने, लेकिन ले करके कौन आया था इंडिया में, तो वो था बाबर। बाबर गन पाउडर को लेकर के आया था, लेकिन यूज जो है वो Tipu Sultan ने किया था। ही इसने क्या किया था कि लैंड रेवेन्यू सिस्टम को भी एक डिटेल सर्वे वगैरह करके, खोजबीन करके, साइंटिफिक तरीके से इसने लैंड रेवेन्यू सिस्टम डिसाइड किया था। और यहां पर जो टैक्स इंपोज किया जाएगा वो डायरेक्टली जो फार्मर है उस पर किया जाएगा और इसको कलेक्ट करने के लिए सैलरी एजेंट होते थे जो कि कैश फॉर्मेट में लिया करते थे। Modern agriculture gave tax break for developing wasteland, build irrigation infrastructure and repaired old dam and promoted agricultural manufacturing and sericulture. इसने क्या है कि नेवी को भी ट्रेड में सपोर्ट किया था। तो इसने अगर देखा जाए तो कायदे से बहुत ही मॉडर्न टेक्निक्स यूज कर रहा है और जो इसका टैक्स सिस्टम भी है वो काफी मॉडर्न और साइंटिफिक तरीके से यूज किया जा रहा है, साइंटिफिक तरीके से ये बना रहा है। इसने एक स्टेट कॉमर्शियल कॉर्पोरेशन को भी कमीशन किया था जो कि फैक्ट्रीज के सेटअप में ध्यान दे रही थी, देख रही थी, मॉनिटरिंग कर रही थी। There are concerns raised against Tipu. अब देखिए टीपू के कारण टीपू को कई बार क्या है कि क्रिटिसाइज भी किया जाता है, कई सारी चीजें। अभी रिसेंट में क्या है कि कुछ न्यूज़पेपर्स, कुछ न्यूज भी आई थी जहां पर टीपू को बहुत क्रिटिसाइज किया गया था। और यहां पर क्या ऐसा कारण है जिसके कारण से क्रिटिसाइज किया गया है, वन बाय वन अगर देखें, so there are concern regarding Tipu Sultan As nearly every historical frame and perspective. अब यहाँ पर देखिए नजरिया अलग-अलग होता है, क्योंकि Tipu Sultan के बारे में जो आज हम लोग पढ़ते हैं, चीजें देखते हैं, वो सीधी सी बात है रिटन डॉक्यूमेंट के हिसाब से ही हम जज करते हैं। कई बार क्या होता है कि जो बुक लिखी होती है उस बुक के हिसाब से कभी भी आप कैरेक्टर को जज नहीं कर पाते हैं, लेकिन it is the human tendency कि हम लोग according to the reading we actually जज the people. हम लोग जो है रीडिंग के हिसाब से किताबें पढ़ करके पर्सनालिटी को जज करते हैं, लेकिन ऐसा भी सही नहीं होता है। कई बार एंटायरली डिफरेंट कैरेक्टर निकल के आता है और जो रिटर्न पार्ट होती है वो बिल्कुल अलग होती है। Haider Ali और टीपू इन दोनों ने मिलकर के, मतलब इन दोनों की जो एम्बिशंस थे वो स्ट्रॉन्ग टेरिटोरियल एक्सपेंशन थी और इस कारण से इन्होंने कई सारे एरिया को एनेक्स किया था, बहुत सारे एरिया को इन्वेड भी किया था outside Mysore. In doing so they burn down entire village and town and raised hundreds of temple and churches and forcibly convert Hindus. Actually हुआ क्या कि ये लोग कायदे से बोले तो जाते हैं कि रिलीजियसली टॉलरेंट थे, लेकिन युद्ध के दौरान में, वॉर के दौरान में, जहां पर बोला जाता है कि वॉर में किसी भी प्रकार का कुछ भी सही या गलत नहीं होता है, इन्होंने पूरे के पूरे सिटी, टाउन, विलेज सबको जला दिया था, टेम्पल वगैरह, चर्चेज वगैरह को डिसमेंटल भी कर दिया था और अल्टीमेटली रिलीजियस कन्वर्जन भी कराए गए थे। और इसी कारण से आप समझ भी सकते हैं कि इसी कारण से Tipu Sultan को क्रिटिसाइज भी किया जा रहा है। Historical record has Tipu boasting about having forced infidels to convert to Islam or having destroyed their place of worship. तो कहीं ना कहीं ये एक तरीके से बोस्टिंग जो है, कहीं ना कहीं ये जो एक तरीके से शेखी मारने वाली बात है इस्लाम को लेकर के, वो Tipu Sultan में थी और यही चीज क्रिटिसाइज भी की जाती है। The disagreement then is between those who see the tiger of Mysore as a bulwark against colonialism and a great son of Karnataka, and those who point to his destruction of temples and forced conversion of Hindu and Christians to accuse, to accuse him of tyranny and fanaticism. तो ये कुछ रीजंस है जिसके थ्रू, जिसके कारण से अल्टीमेटली जो टीपू है इसको क्रिटिसाइज किया जाता है। टीपू ने देखिए इसके अलावा और भी बहुत सारे अच्छे अच्छे काम किए थे, जैसे ये बहुत बड़ा एक इनोवेटर भी था, बहुत सारी चीज़ों को इसने इनोवेट किया था, जैसे कि इसने एक नया कैलेंडर सिस्टम ही लेकर के आया था, तो यहाँ पर एक नया कैलेंडर सिस्टम लेकर के आया था। इसके अलावा इसने सिस्टम ऑफ कॉइनेज स्थापित किया था, मतलब कॉइन बहुत सारी बनवाई थी। इसके जो कॉइन्स थे उसको अलग-अलग नाम से जाना जाता है, जैसे एक नाम है जिसको बोलते हैं अबीदी, इसके अलावा Wakiri, so this is Wakiri, W A K I R I, Wakiri, and then ultimately Jafri. तो यहाँ पर ये सब जो हम लोगों ने लिखा हुआ है आबिदी, वाकरी एंड जाफरी, ये एक्चुअल में कॉइन्स हैं। इसके अलावा इसने नए स्केल और मेजर्स इन लोगों को भी डिफाइन किया था, नई नई चीजें बनाई थी। इसके अलावा इसने क्या किया था, एक फ्रांस के लिए जैकोबियन क्लब बनाया था, जैकोबियन, जैकोबियन क्लब बनाया था और जैकोबियन क्लब का ये मेंबर भी था और ये अपने आप को क्या है कि फ्रेंच का एक नागरिक सिटीजन भी घोषित कर दिया था।
तो ये काम किया गया था हमारे इस Tipu Sultan के द्वारा। इसके अलावा इसने सेरी रंगपट्टनम, जो कि बेसिकली इसकी राजधानी भी थी, सेरी रंगपट्टनम, यहाँ पर इसने एक ट्री ऑफ लिबर्टी भी, ट्री ऑफ लिबर्टी भी इसने बनाया था और ये दिखाता था कि ये स्वतंत्रता का प्रतीक है। बेसिकली लिबर्टी जो शब्द है वो फ्रांस के कॉन्स्टिट्यूशन और वहां के रिवॉल्यूशन से आई है और उसी चीज को टीपू भी रिस्पेक्ट करता था और यहां पर भी उसने वही काम किया था। इसने जागीरदारी और जो स्टेट इनकम की जो इंक्रीजिंग सिस्टम है उसको भी अबॉलिश कर दिया था, खत्म कर दिया गया था। एक और इंपॉर्टेंट चीज है, जो पॉलीगार हुआ करते थे वो एक्चुअल में क्या है कि हेरिडिटरी हो गई थी प्रोसेस, वंशानुगत हो गई थी। इस हेरिडिटरी को भी इसने स्टॉप कर दिया था और ये कहा था कि सीधी सी बात है, जो भी टैलेंटेड होगा वो आगे सामने आएगा और उसी के अकॉर्डिंग में उसी को आगे चीजें मिलेंगी। बाकी इसने अपनी आर्मी को बहुत अच्छे से तैयार किया था, सब कुछ इसके पास था, हर एक तरीके की मिसाइल और जितनी भी पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं वो सारी चीजें थी इसके अंदर। इसके अंदर अगर देखा जाए कि क्या कमी थी या क्या गड़बड़ी थी तो देखिए बड़ा हेस्टी इन एक्शन था, मतलब बहुत हड़बड़ाहट थी इसके अंदर में, बहुत जल्दी परेशान हो जाना। जैसे कि सिराज के बारे में भी कहा जाता है कि वो बहुत परेशान हो जाते थे छोटी-छोटी बातों को लेकर के। तो ये जो छोटी-छोटी बातों को लेकर डिस्टर्बेंस है या फिर कह लीजिए कि हेस्टी इन एक्शन, जल्दीबाजी है, वो एक बैड कैरेक्टर में या फिर कह लीजिए बैड फीचर में आता है। इसके अलावा जो नेचर था बहुत ही अनस्टेबल था, माइंड जो है बहुत ही शार्पली, बहुत तेजी से चेंज होता था और इस कारण से भी यहाँ पर दिक्कतें हमें देखने को मिल जाती हैं। अब यहाँ पर जो Tipu Sultan है बेसिकली इसने Anglo Mysore third and fourth ये दो वॉर जो है वो लड़ा था। फटाफट हम लोग इस Anglo Mysore third and fourth war के बारे में भी देख लेते हैं कि क्या कुछ चीजें हमारे पास हैं। अगर यहां पर बात किया जाए कि Tipu Sultan ने आखिर ऐसा क्या रीजंस हुआ जिसके कारण से थर्ड एंग्लो Mysore war लड़ना पड़ गया। हुआ क्या कि जो कर्नाटक का एरिया था वो बहुत ज्यादा डिस्टर्ब कर रहा था Tipu Sultan को, और Tipu Sultan की इच्छा भी थी कि उसे मालाबार का एरिया भी मिल जाए। हुआ क्या कि जो टीपू है इसने जमोरिन पर अटैक कर दिया क्योंकि इसे त्रावनकोर के एरिया के साथ ही साथ मालाबार का भी एरिया लेना था। तो जो जमोरिन था बेसिकली जो त्रावनकोर का इलाका था, जैसे मान लेते हैं कि त्रावनकोर का इलाका, इसने जब त्रावनकोर पे अटैक किया अल्टीमेटली, तो ये है टीपू हमारा और अटैक कर रहा है। इसका जो परम मित्र था वो थे ब्रिटिश के लोग। जब परम मित्र के पास में, ऑब्वियस सी बात है ब्रिटिश किसी के परम मित्र नहीं थे, लेकिन यह है कि जब भी इसको मौका मिला तो ब्रिटिश को भी मौका मिल गया मैसूर पर फिर से अटैक करने का। यहां पर टीपू ने क्या किया, पहले ही जो इशू क्रिएट किए जा सकते थे जैसे मैसूर, अ, दिस मराठा एंड आपका निजाम, इन दोनों से पहले ही ट्रीटी कर लिया, पहले ही संधि कर लिया, ऐसा है तुम लोग बीच में मत आना, बाकी हम समझ लेंगे।
तो जब ये ऐसी चीजें हो गई तो अल्टीमेटली ब्रिटिश के जो कॉर्नवालिस थे इन्होंने एक बंदे को भेजा, बंदा मतलब कि आर्मी के साथ भेजा, मेजर मीडोज के, जनरल मीडोज के हाथों हाथ में जो होता है टीपू के खिलाफ एक सेना भेजी गई, लेकिन टीपू ने उन लोगों को हरा दिया। तो फिर मीडोज साहब अपना मुंह लटका करके आए और अल्टीमेटली ये कहे कि यार हार गए। कॉर्नवालिस खुद अपनी आर्मी लेकर के जाता है और जब कॉर्नवालिस खुद लेकर के जाता है तो ऑब्वियस सी बात है कि वो ऊपर और नीचे मतलब साउथ और नॉर्थ दोनों जगह से अटैक करता है और इस तरीके से टीपू जो है वो सरेंडर करना पड़ता है टीपू को, अदरवाइज टीपू के इलाके, टीपू के इलाके बहुत ज़्यादा घिर गए तो अल्टीमेटली फिर टीपू को सरेंडर करना पड़ता है। सरेंडर करने के दौरान में फिर हुआ क्या कि जो टीपू है इस, इससे एक ट्रीटी साइन कर ली गई थी, ट्रीटी ऑफ श्रीरंगपट्टनम, और इस ट्रीटी के दौरान में अंग्रेजों को बहुत सारा एरिया मिल गया था, जैसे मालाबार का एरिया, बारामहल का एरिया, डिंडीगुल का एरिया, कुर्ग का एरिया, और फिर मराठाओं को भी एरिया मिल गया था और निज़ाम को भी एरिया मिल गया था। अब हम लोग फटाफट देख लेते हैं कि क्या कुछ चीज़ें हुई हैं सीक्वेंस के हिसाब से। तो ब्रिटिश ने क्या किया, इन्होंने रिलेशनशिप निज़ाम के साथ में और मराठा के साथ में इंप्रूव करने शुरू कर दिए। अब यहां पर देखिए इंप्रूव तो क्या ही किया इन्होंने, इन्होंने पूरी की पूरी पावर को गिरा चुके थे और पूरे के पूरे जो पावर हो सकती है मराठाओं में या फिर निज़ाम में उसको कैप्चर कर लिया था। तो कोई भी यहां पर आप ये ना कहिए कि काफी अच्छे रिलेशन थे, एक्चुअल में इन्होंने पावर को ही डिक्लाइन कर दिया था। अब अच्छा या बुरा इसमें कुछ कहा ही नहीं जा सकता है, क्योंकि जो लोग बचे हैं वो तो अब ब्रिटिश के गुलाम ही, पपेट ही हो चुके हैं एक तरीके से। Tipu Sultan ने मैसूर मतलब कि Haider Ali के डेथ के बाद अल्टीमेटली मैसूर को अपने कंट्रोल में ले लिया और यहां पर इसने फ्रेंच की आर्मी को बहुत बढ़िया से बिल्डअप करना शुरू किया, क्योंकि यही उसके परम मित्र थे और यही उसके कह लीजिए कि ट्रस्टवर्दी पार्टनर भी थे। He also refused to set free the English prisoners. अब जैसे कि मद्रास की ट्रीटी हुई थी, अभी हम लोगों ने देखा सेकंड, जब सेकंड एंग्लो Mysore war हुआ था तो वहां पर जब ट्रीटी की गई थी तो उसमें यह बोला गया था कि स्टैंड स्टिल, मतलब जो भी एरिया हम लोगों ने एक दूसरे के लिए रखे हैं वो एक दूसरे को दे देंगे और साथ ही साथ में जो भी प्रिजनर बनाए गए हैं, जो कैदी बनाए गए हैं, उन लोगों को भी हम लोग वापस कर दिया जाएगा। लेकिन टीपू ने जो प्रिजनर है उसको वापस नहीं किया और इस तरीके से सेकेंड एंग्लो Mysore war भी स्टार्ट हो गया। और यहां पर अंत कैसे हुआ, अंत के लिए ट्रीटी ऑफ मैंगलोर साइन की गई थी। Tipu declared war on Travancore 1789, जैसे कि अभी हम लोगों ने देखा टीपू ने ट्रावनकोर पर अटैक कर दिया था। ट्रावनकोर जो होता है वो ब्रिटिश का फ्रेंडली स्टेट था। 1790 में governor general of Bengal Lord Cornwallis ने अटैक कर दिया टीपू पर और यहां पर जो पहला बंदा आया था इसको डिफीट करने के लिए, उसका नाम था जनरल मीडोज, जनरल मीडोज। लेकिन ये जनरल मीडोज अल्टीमेटली पराजित हो जाते हैं, हार जाते हैं और इस तरीके से वापस चले जाते हैं। तो Tipu was defeated in the first phase of the war and his force had to retreat. जब कॉर्नवालिस ने अटैक किया था तब की ये कहानी है। बाद में English advance towards Tipu's capital of Srirangapatnam और टीपू ने फिर बार्गेन पीस के लिए करना शुरू कर दिया।
इस वॉर की एंड होती है ट्रीटी ऑफ श्रीरंगपट्टनम के साथ में in 1792, and as per the treaty Tipu had to cede half of its kingdom to the this English including the area of Malabar, Dindigul, Coorg and Baramahal. ये सारा एरिया हम लोगों ने बात किया था कि ये सारा एरिया जो होता है ब्रिटिश के हाथ में चला गया था। अब ब्रिटिश के हाथ में चला जाए या फिर कहिए कि ये इलाका जो है त्रावनकोर के हाथ में चला गया, जमोरिन के हाथ में चला गया, क्योंकि ये दोनों परम मित्र हैं। After this all, uh, territorial exchange, इसके अलावा 3 करोड़ रुपए का हर्जाना भी देना पड़ गया था ब्रिटिशर्स को। और टीपू ने फिर अल्टीमेटली टीपू के जो दो बेटे थे उनको भी उठा करके ब्रिटिशर्स लेते गए थे कि आप जब तक 3 करोड़ रुपया पे नहीं कर देंगे तब तक आपके लड़कों को हम छोड़ेंगे नहीं। तो मतलब आप सोच सकते हैं, देख सकते हैं कि कितना बड़ा एक डिसीजन मेकिंग होता है एक राजा के लिए, उसके दोनों लड़के को उठा करके लेते चले जा रहे हैं। अब इस पूरे के पूरे वॉर के बाद में अल्टीमेटली फिर चौथी वॉर होती है, चौथा वॉर होता है। होता क्या है कि जब कॉर्नवालिस अटैक करता है तो जो Tipu Sultan है ये बुरी तरीके से हार जाता है। अब यहां पर लोगों का यह मानना था कि Tipu Sultan अब कभी ऊपर उठ नहीं पाएगा क्योंकि इसको डैमेज बहुत ज्यादा हो गया है, इतना डैमेज हो गया है कि इसके लड़के, इसके जो बच्चे हैं उनको भी उठा करके लेते गया है जो कॉर्नवालिस है। लेकिन टीपू भी हार मानने वालों में से नहीं था। टीपू ने वापस से अपनी आर्मी को वापस से रीऑर्गेनाइज किया, लेकिन इस बार ट्रस्टवर्दी पार्टनर्स के साथ किया जो कि फॉरेन प्लेयर्स थे, फ्रेंच वगैरह थे। तो treaty of Srirangapatnam failed to, one second, treaty of Srirangapatnam failed to bring peace between Tipu and English. अब देखिए कहीं ना कहीं दोनों में ही इशू था। एक तरफ ब्रिटिश ये समझ गए थे कि देखो टीपू जो है वो हार चुका है, टीपू अब कमजोर हो गया है। दूसरी तरफ टीपू भी ये बात मान चुका था कि अगर हम कभी हमारे खुद के इंडियन रूलर से हेल्प लेते हैं, मराठा से या निजाम से, तो उसमें चांसेस ये होंगे कि अब ये मराठा या फिर ये जो निजाम है वो हमारे ही अगेंस्ट में कंस्पिरेसी कर देंगे। तो इस कारण से उसने मराठा और निजाम से कोई भी हेल्प नहीं मांगी और अल्टीमेटली जो फॉरेन प्लेयर फ्रेंच था उसी से ही हेल्प मांगी थी। तो इसने अल्टीमेटली अलाइन कर लिया फ्रेंच के साथ में और इसे ब्रिटिशर्स ने एज अ थ्रेट देखा। अब जब टीपू, टीपू के साथ में जब ये चीजें थ्रेट वगैरह देखी जा रही थी और ये लग रहा था कि यार टीपू वापस से कुछ ना कुछ नया गेम प्लान कर रहा है, तो फिर ब्रिटिशर भी बेचैन हो गए और उन्होंने अल्टीमेटली वेलेस्ली के लीडरशिप में, वेलेस्ली के जनरलशिप में टीपू को यह कहा कि यार ऐसा है कि आपको अब सब्सिडियरी अलायंस कर लेना होगा। सब्सिडियरी अलायंस फोर्स करने पर टीपू ने माना नहीं, रिफ्यूज कर दिया और अल्टीमेटली क्या होगा, अल्टीमेटली फिर वॉर हो जाएगी और फिर यही हुआ भी। तो टीपू ने जैसे ही रिफ्यूज किया वैसे ही मैसूर को चारों कोने से घेर लिया गया और ये तो बिल्कुल तैयारी पहले से करके आए थे क्योंकि उन्हें पता था कि टीपू जो है वो सरेंडर नहीं करता है तो टीपू सब्सिडियरी अलायंस भी साइन नहीं करेगा और इस कारण से अल्टीमेटली चारों से घेर लिया जाता है। मराठा और निजाम इन्वेडेड फ्रॉम नॉर्थ। अब देख सकते हैं आप कि इनके ही पार्टनर, इनके ही लोग, इंडियन लोग टीपू के अगेंस्ट में आ चुके हैं। तो मराठा और निजाम ने बेसिकली क्या किया था, टीपू के अगेंस्ट में वॉर लड़ी थी और उनको नॉर्थ से घेर लिया था।
टीपू की जो ट्रूप थी ऑब्वियस सी बात ही कम हो गई थी। British secured a decisive victory at the battle of Srirangapatnam. तो जो श्रीरंगपत्तनम की बेसिकली विक्ट्री है वो 1799 में हुई थी और यहीं पर टीपू की मृत्यु हो गई थी। टीपू जो है वो डेड हो गया था अपने शहर को बचाते हुए। टीपू की टेरिटरी अल्टीमेटली हुआ क्या कि ब्रिटिश और निजाम ने आपस में बांट ली। अब जरा देखिएगा, मराठाओं ने वॉर में पार्टिसिपेट किया है लेकिन इनको मिला कुछ भी नहीं है। निजाम को कुछ एरिया मिल जाता है और बाकी एरिया ब्रिटिश खुद रख लेते हैं। क्योंकि मराठाओं को क्यों नहीं देते हैं? क्योंकि सीधी सी बात है, ये ऑलरेडी कमजोर हो चुके हैं। बाजीराव टू इनके टाइम का राजा, एक तरीके से कह लीजिए रा, लास्ट राजा है जो कि अपने आप में बहुत ही इनकम्पीटेंट था। इनफैक्ट बाजीराव टू का साथ इन्हीं के जो लोग थे, चाहे वो गायकवाड़ हो, चाहे होलकर हो, चाहे वो आपके भोसले हो, चाहे वो आपके ग्वालियर के सिंधिया हो, किसी ने भी इनका साथ नहीं दिया था। और अंत में क्या हुआ, ये पूरे के पूरे ब्रिटिशर के ही पपेट बनकर के रह गया था और यही मराठाओं के गिरने का भी कारण था। तो ये जब पूरे के पूरे पपेट बन चुके हैं तो अब इसको टेरिटरी वगैरह दे करके फायदा क्या है? ब्रिटिश तो जान रहे हैं कि इनको देने से कोई मतलब ही नहीं है, क्योंकि ये तो ऑलरेडी हमारे गुलाम बन चुके हैं, तो उसको दो जो गुलाम नहीं है, जैसे निजाम। और बाकी तो टीपू की तो डेथ ही हो गई है। तो core area around Srirangapatnam and Mysore was restored to the Wodeyar dynasty. और वापस से जो कृष्णदेवराय, चिक्का कृष्णदेवराय के जो वंशज थे उसी को वापस से यहाँ पर राजा बना दिया गया। और राजा बनाने के बाद सीन ये हुआ कि अब ये मैसूर का इलाका भी पूरी तरीके से कंट्रोल में आ चुका था ब्रिटिशर के। Mysore entered into subsidiary alliance, सीधी सी बात है ब्रिटिश ने अपना कैप्चर कर लिया है और इस तरीके से जो ब्रिटिश रेजिडेंट जो है वो मैसूर कोर्ट में अपना इलाका बना लिया था और इस तरीके से जो किंगडम ऑफ मैसूर है वो एक प्रिंसली स्टेट बन गया। तो ये थी कहानी पूरी की पूरी मैसूर राज्य के बारे में और Tipu Sultan और Haider Ali के बारे में। ओवरऑल अगर एक सेंस में देखा जाए कि Tipu Sultan और Haider Ali, अब देखिए इनके कैरेक्टर पर तो कोई क्वेश्चन एज सच नहीं करना चाहिए, क्योंकि हिस्ट्री में अगर कोई बंदा आगे बढ़ा है तो कहीं ना कहीं उसे किसी ना किसी पॉइंट पर कॉम्प्रोमाइज करना पड़ता ही है। अब वो चाहे वो अपनों से करे या फिर दूसरों से करे। अब यहां पर अगर आप देखेंगे तो कायदे से मराठा या फिर जो निजाम है इन्होंने भी तो सपोर्ट नहीं किया था, एक इंडियन होने के बावजूद भी उन्होंने इंडियन का सपोर्ट नहीं किया था। तो ये अपने आप में जो होती है एक शेमफुल एक्ट है। लेकिन फिर भी अगर ओवरऑल सेंस में देखा जाए तो Tipu Sultan और Haider Ali दोनों ही काफ़ी ब्रेव थे, काफ़ी बोल्ड थे और कह सकते हैं कि इन्होंने डिसीजन मेकिंग करने में कोई गड़बड़ी नहीं की थी। बस कंडीशन और टाइम कुछ इस तरीके से थी कि इनकी हार हो गई। अब ब्रिटिश अल्टीमेटली इतनी पॉलिटिक्स कर रखे थे और अब एरियाज को कुछ इस तरीके से कंट्रोल कर रहे थे कि ये अल्टीमेटली मैसूर राज्य को भी अपने कंट्रोल में कर लिए। तो ये थी पूरी कहानी मैसूर राज्य के बारे में। इससे रिलेटेड क्वेश्चंस अगेन जाकर के आप लोग देख सकते हैं। बाकी नेक्स्ट जो भी हमारा सेशन है, जो भी आगे चीज़ें आएंगी हम लोग वो कर लेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Till then good bye and thank you so much.